इसमें कोई डाउट नहीं कि 2023 की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म बनने वाली है Adipurush. आज के टाइम में हर जबान पे सिर्फ एक ही फिल्म का नाम है, वो है Adipurush. जब फिल्म का टीजर रिलीज हुआ था तो लोगों ने फिल्म के टीजर को काफी ट्रोल किया था। इतना ट्रोल कि फिल्म के मेकर्स को बीच में आना पड़ा और अपनी फिल्म की रिलीज डेट को आगे करके वापस से दोबारा उन्होंने vfx पे काम किया। तो मतलब आप समझ सकते हो कि फिल्म को लेकर फिल्म के मेकर्स जो वो काफी सीरियस है। मैंने यहाँ तक इंसिडेंट्स देखे कि Adipurush फिल्म के ट्रेलर रिलीज होने के बाद कुछ लोगों ने उसमें गलतियां निकालना स्टार्ट किया। यूट्यूब पे उनके चैनल्स को Adipurush फिल्म के मेकर्स की तरफ से ब्लॉक भी कर दिया गया। मतलब अब फिल्म के मेकर्स जो अभी किसी भी तरह का ट्रोल होना नहीं चाहते, क्योंकि उन्हें पता है कि फिल्म कैसी बनी है, तो वो चाहते हैं कि लोगों को खुद डिसाइड करने दो थिएटर में आने के बाद, ना कि पहले ही फिल्म का ट्रेलर देखकर या फिर टीजर देखकर लोग ऐसे जज ना करें। और जहां तक मेरा मानना है, जितने भी यूट्यूबर्स है या फिर जितने भी फिल्म रिव्यूअर्स है, इस फिल्म के बारे में अगर गलत भी बोल रहे तो भाई देखो, आपको एक बात बता दूं कि फिल्म के मेकर्स को इससे घंटा फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि फिल्म के ट्रेलर के रिस्पॉन्स ने ही Adipurush फिल्म के मेकर्स का कॉन्फिडेंस जो है वो और बढ़ा दिया है। जिस तरीके से साउथ में ट्रेलर लॉन्च को रिस्पॉन्स मिला, पब्लिक ने जिस तरीके से रिस्पॉन्स दिया, उससे तो फिल्म के मेकर्स का कॉन्फिडेंस और भी बढ़ गया है। तो ऐसे में फर्क नहीं पड़ता कि भाई जहां पे दस हजार या फिर वन मिलियन भी अगर व्यूज आ रहे Adipurush को ट्रोल करने वाले वीडियोस पे, तो भी फिल्म के मेकर्स को कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों अभी बात करते हैं Adipurush फिल्म के कुछ फैक्ट्स के बारे में जो कि आपको पता होना चाहिए। प्रभास एक ऐसा स्टार है जिसने अपने करियर में इक्कीस फिल्म की और उसकी Adipurush जो वो बाईसवीं फिल्म है, और इन बाईस फिल्मों में ही वो इंडिया का सबसे बड़ा सुपरस्टार बन गया। इसमें कोई डाउट नहीं कि बाहुबली के बाद जब वो प्रभास को पूरा इंडिया जानने लग गया। नॉर्थ इंडिया साइड में प्रभास के कितने फैन फॉलोअर्स है मैं नहीं जानता, लेकिन साउथ में प्रभास की फिल्मों का डंका बजता है। भले आज हम प्रभु श्री राम के अवतार में प्रभास को देख ना पाए, मतलब उतने वो सूट नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी मोस्ट ऑफ पीपल ये देखने के लिए फिल्म के थिएटर में जाएंगे कि फिल्म कैसी बनी है, उसे आज के टाइम में किस तरीके से बनाया गया है। जिस तरीके से रामानंद सागर जी ने रामायण को बनाया था, तो अब यहाँ पे तीन घंटे में om raut फिल्म में ऐसा क्या दिखाने वाले, तो ये जानने के लिए तो लोग जो वो थिएटर में जरूर जाएंगे। और जिस तरीके से ट्रेलर का रिस्पॉन्स मिला है उस तरीके से तो पब्लिक पक्का जाएगी। दोस्तों बात करें फिल्म के डबिंग के बारे में, तो ये फिल्म जो वो पांच भाषाओं में रिलीज हो रही है, लेकिन इनमें से तीन भाषाओं में फिल्म को डब किया गया है और दो भाषाओं में इसको साइमल्टेनियसली शूट किया गया है, वो है हिंदी और तेलुगु। जैसे कि ये हिंदी ये बॉलीवुड की फिल्म है और तेलुगु यानी कि प्रभास जो वो वहां का सुपरस्टार है, इसलिए साइमल्टेनियसली इस फिल्म को हिंदी और तेलुगु में शूट किया गया। बात करें फिल्म के बजट के बारे में, तो फिल्म का बजट जो वो सात सौ करोड़ है, जिसमें से साढ़े तीन सौ करोड़ तो सिर्फ फिल्म के vfx पे खर्च हो गए और एक्चुअली में वो दिखता भी है। हम लोगों ने बचपन से रामायण को देखा है, सुना है, जहां पे हमने नाम सुने हैं प्रभु श्री राम, माता सीता, लक्ष्मण, हनुमान, रावण। लेकिन यहाँ पे Adipurush में चेंज किया गया है। यहाँ पे हमें नाम सुनने मिलेंगे प्रभु श्री राम का राघव, माता सीता का जानकी, लक्ष्मण का शेष और हनुमान जी का बजरंग।
और रावण का लंकेश। तो Adipurush में हमें यहाँ पे नाम के कुछ चेंजेस मिल जाएंगे। Adipurush फिल्म जो है वो दो घंटे तिरपन मिनट की बनने वाली है और बचपन में हमने रामानंद सागर जी की रामायण देखी थी, वो पूरी सीरीज में देखी थी। तो वैसे में ओम राउत जो वो ये पूरी कहानी को तीन घंटे में कैसे बनाएंगे, तो ये देखने के लिए हमें वेट करते हैं और फिल्म देखते हैं, उसके बाद हम तय करेंगे कि ये फिल्म किस तरीके से बनी है। तो दोस्तों आपका इस वीडियो के बारे में क्या कहना है ये हमें कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।